दोस्तों, गोरखपुर विश्वविद्यालय ने सत्र 2022-23 के Online Application Form के लिए एडिट या करेक्शन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। अगर आपने भी फॉर्म फिल करते समय कुछ मिस्टेक्स कर दी थी तो अब आपके पास एक और मौका है अपने गलतियों को सही करने का। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने फॉर्म को कैसे एडिट करना है। वीडियो को देखने के बाद आप बड़े ही आसानी से फॉर्म को एडिट कर पाएंगे। दोस्तों, जिन लोगों के फॉर्म एडिट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है उनके लिए भी एक सॉल्यूशन है, वो मैं वीडियो के लास्ट में डिस्कस करूंगा। दोस्तों, फॉर्म को अपडेट या एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए हम आ चुके हैं गोरखपुर विश्वविद्यालय के ऑफिशियल साइट पे। आप देख सकते हैं गोरखपुर विश्वविद्यालय के ऑफिशियल साइट का जो लुक है वो थोड़ा चेंज हो चुका है। विश्वविद्यालय ने हाल ही में अपना वेबसाइट अपडेट किया है, तो जो लिंक पहले ऊपर दिखाई देता था एडमिशन का, वो अब थोड़ा नीचे चला गया है। तो आपको नीचे आना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन पोर्टल लिंक्स का सेक्शन दिया गया है। तो यहाँ पे मिलेगा ऑनलाइन एडमिशन वाला लिंक। सिंपली हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आप पहुँच जाएंगे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वाले पेज पे। यहाँ पे हमें सिंपली सेलेक्ट करना है लॉगिन। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल करके सिंपली यहाँ पे लॉगिन करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे डेटा फिल करके सिंपली लॉगिन पर क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। तो दोस्तों, आपने जिस भी कोर्स के लिए फॉर्म अप्लाई किया है आप देख सकते हैं उसके सामने फिल और एडिट फॉर्म वाला बटन आपको देखने को मिल जाएगा। तो फॉर्म को एडिट करने के लिए आपको सिंपली इसी बटन पर क्लिक करना है। दोस्तों, आप सबने ध्यान दिया होगा कि जिस समय आपने फॉर्म फिल किया था उस समय इस बटन को सेलेक्ट करने पर आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा था और आप फॉर्म को एडिट नहीं कर पा रहे थे। लेकिन आज के समय में जब आप इस बटन को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्म को एडिट करने का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। अब चलिए मैं आपको बता दूं कि आप फॉर्म में क्या-क्या चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नेम दिया गया है। जैसे ही आप नेम को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। इसका मतलब है कि आप अपने नेम को नहीं चेंज कर सकते। और दोस्तों, नीचे जितने भी ऑप्शन है मैंने देखा है कि सभी को आप एडिट कर सकते हैं, चाहे वो डेट ऑफ बर्थ हो, कैटेगरी हो, आधार नंबर हो, कुछ भी हो, आप अपने सभी डेटा को एडिट कर सकते हैं। और दोस्तों, फॉर्म में जो भी गलतियां थीं उसको सुधार करने के बाद आप जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे अपडेट वाला बटन आपको देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली अपडेट पर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि application form is updated successfully. दोस्तों, अब आपका एप्लीकेशन फॉर्म अपडेट हो चुका है। आपको सिंपली यहाँ पे ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे आप अपने डैशबोर्ड में रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली अपने कोर्स के सामने व्यू और प्रिंट फॉर्म वाले बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका फाइनल अपडेटेड एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे प्रिंट पर क्लिक करना है और इसे सेव कर लेना है। तो दोस्तों ये था अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए फॉर्म को अपडेट कैसे करना है। अब आइए बात करते हैं अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के लिए अप्लाई किया है तो उस एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे अपडेट करेंगे। दोस्तों लॉगिन वाले पोर्टल पर आने के बाद सिंपली मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल करके यहाँ पे लॉगिन करता हूँ। दोस्तों लॉगिन करने के बाद हम अपने फॉर्म के डैशबोर्ड वाले सेक्शन में आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैचलर ऑफ लॉ इस कोर्स के लिए यहाँ पे अप्लाई किया गया है। दोस्तों यहाँ पे आने के बाद एडिट और फिल वाले ऑप्शन को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे आप देख सकते हैं फॉर्म को एडिट करने वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे सामने आ चुका है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने अभी बताया आप अपने नाम को छोड़ करके बाकी सभी डेटा को यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। फ्रेंड्स फॉर्म फिल करते समय आपने जो भी डेटा यहाँ पे गलत फिल कर दिया था अब आप उसे यहाँ पे सुधार लेंगे। दोस्तों जब आप एडिट क्वालिफिकेशन डिटेल्स वाले सेक्शन में आएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेजुएशन वाले सेक्शन में अपीयरिंग सेलेक्ट होने के बावजूद भी जब आप अपडेट पर क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको नोटिफिकेशन मिल रहा है please fill out this field, यानी कि आपको ये वाला जो ऑप्शन है ग्रेजुएशन में, यानी कि बोर्ड या university, subject, passing year, roll number, mark obtained और टोटल मार्क्स, ये सारे डिटेल्स आपको ग्रेजुएशन के लिए फिल करना है। तो दोस्तों आप सब जानते हैं कि अभी ग्रेजुएशन के रिजल्ट नहीं आए हैं, तो अब सवाल ये है कि यहाँ पे क्या फिल किया जाए। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए जब मैंने यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट किया तो उन लोगों ने बताया कि जो भी डेटा आपके पास अवेलेबल नहीं है, यानी कि आपको नहीं पता, वहाँ पे आपको सिंपली एन ए लिख करके छोड़ देना है, यानी कि नॉट अप्लीकेबल. तो दोस्तों जैसे ही आप इन सभी ऑप्शंस में एन ए एन ए यहाँ पे फिल कर देंगे और उसके बाद जैसे ही आप अपडेट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली अपडेटेड हो जाएगा। और दोस्तों जैसे ही आपका फॉर्म अपडेट हो जाए आपको सिंपली नीचे आना है और नीचे आने के बाद जिस भी कोर्स के लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया था उसके सामने व्यू और प्रिंट फॉर्म वाले बटन पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म को सेव कर सकते हैं। और दोस्तों जिन लोगों में फॉर्म एडिट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है उनके लिए दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है कि आप गोरखपुर विश्वविद्यालय के हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट करें और वहाँ पे बताएं कि आपके फॉर्म में एडिट वाला ऑप्शन नहीं आया है। और दोस्तों जैसे ही आप अपनी प्रॉब्लम उन्हें बताएंगे 24 घंटे के बाद आपके भी फॉर्म में एडिट वाला ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। और दोस्तों अगर यूनिवर्सिटी के हेल्पलाइन नंबर पे अगर कांटेक्ट ना हो पाए तो आपको गोरखपुर विश्वविद्यालय के कैंपस जाना होगा और वहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन देना होगा, जिसके बाद आप अपने फॉर्म को सफलतापूर्वक एडिट कर पाएंगे।
अगर आप वीडियो को देखने के बाद अपने फॉर्म को एडिट या करेक्ट वाकई में कर पाए हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने अपने फॉर्म को सफलतापूर्वक एडिट कर लिया है। और दोस्तों, फिलहाल वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं मिलता हूं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।